चलिए chapter का नाम, एकदम new chapter, clubbing of income, और sir कितने number का आएगा, ये exam में 6 marks के question पूछे जाते हैं, और अक्सर ये question आता ही आता exam के अंदर, हम बाद में बात करेंगे, कौन से place पे आएगा ये question, लेकिन हाँ, ये question 6 number का आएगा, sir इस chapter के अंदर, आपको सरिफ और सरिफ net to net, एक से सबा घंटा ध्यान देना है, आपका class में chapter revise हो जाता है, class में तयार हो जाता है, class में याद हो जाता है, बस लिखने की एक पर आपको practice करना है, यहाँ पे section, वैसे law कहता है, income tax के भईया, clubbing of income में section 60 से लेके, section 65 तक पढ़ाया जाएगा, 65 तक, लेकिन आपके exam के point of view से, इतने 5 section आपको नहीं पढ़ने हैं, बहुत limited section पढ़ने हैं, मैंने एक section लिखा हुआ, इस section को अभी थोड़ी दिर के लिए हम क्या कर देते हैं sir, ignore करते हैं, पहली बात, यहाँ पे जो मन में एक सवाल आता है मेरे, मेरे सवाल आता है मन में, कि भाई, इस chapter को क्यों बनाया गया, heads of income तो समझ में आता है, कि यहाँ से income होगा तो पता होन चीए, तो जो आपका clubbing है, clubbing of income, sir यह chapter बना क्यों, मैंने कहा है law पहले हुआ ही नहीं करता था, राजाओं के टाइम पे law नहीं हुआ करता था, जैसे जैसे लोगों ने अपना दिमाग चलाया, उस गलत काम को रोकने के लिए कानून बनता गया, और बनते बनते इतने ज़्यादा pages के कानून हो गया कि उसकी study भी करने पड़ती है, जिसे एलिल भी करते हैं बच्चे लोग, तो सर, इसके पीछे भी कोई कहानी रही होगी, बिलकुल, इसके पीछे पहले एक बार background समझ लेते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा सर, ये chapter क्या है, हुआ ये, मैं एक example ले लेता हूँ, Mr. X, Mr. X का income, अगर मैं इसके income की बात करूँ, आप ध्यान से सुनिएगा, ये Mr. X है, इसका salary पांच लाक रुपे का है, मतलब सब कुछ करने के बाद, और house property से income, दो लाक रुपे का है, पांच लाक और दो लाक, मैं दुबारा सारी चीज़े बताऊँगा, चिंता मत करी, मुझे एक example पहले लेने दीजिए, तब आपको समझ में आ जाएगा, अभी मैं hand raise वगेरा का doubt नहीं ले पाऊँगा, अब इसकी tax liability निकाली जाए, तो सर, tax liability इसकी देखी जाए, तो total, 7 लाक का, तो up to 250, law कहता है, up to 250, nil, next 250, सर, old regime करोगे, new, मैं old ही लेके चलूँगा, basically, 5% के हिसाब से, 12,500, balance, सर, 5,000,000 का हिसाब हो गया, तो बचे कितने, 2,000,000, इस पे at the rate, 20, that is, 40,000, यहाँ पे हो गया, 52,500, 52,500, It's clubbing of income topic, हाँ जी, बिल्कुल clubbing of income ही चल रहा है, तो यह जो 52,500 है, यह इसका tax है, अब जो Mr. X है, इसकी कमाई 7,00, रुपे है, और 7,00, रुपे में से इसे मान लेते हैं, मोटा-मोटा, 52,000 रुपी से इसे government को tax भरना है, हर साल salary भी fix रहती है लगबग और rental income भी fix है, अब कौन व्यक्ति चाहता है, के मेरे pocket से पैसे निकालके सरकार को दे दे, कोई भी नहीं चाहता, अब इसने अपना लगाया mind, mind ये लगाया, के भाई government कहती है, पहले इसने पूरा study किया, government कहती है, पांच लाख रुपे तक की income पे, आपका जो tax होगा, वो zero होगा, पांच लाख की income पे tax होगा, वो कितना होगा, तो कहीं न कहीं देखा जाए, तो सर, दो लाख रुपे पे में 50,000,000 रुपे का tax भरना पड़ रहे हैं, अगर इस दो लाख के income कोई खतम कर दिया जाए, तो फिर क्या बात हो, तो फिर हम बच सकते हैं, tax नहीं देगा, तो जो आपके दिमाग में planning चल रही है, कि क्या कर सकता है ये, वही इसने किया होगा, कि इस दो लाख के income को नहीं दिखाना चाहता है, अब सर, दो लाख के income को क्या करा है, इस next ने, मान लेते हैं, कि इसकी sister है, और widow sister है, और अपनी widow sister के नाम पे ये income दे देता है, दो लाख, next year जब income tax भरना हुआ ना इसको, तो X ने income निकाला, salary पांच लाख, और इसके उपर tax निकाला गया तो, सर, zero, सर, पांच लाख पे, धाई लाख निल, 87 A, B मैंने ले लिया है, इसके इंदर consider कर रहा हूँ, इसके sister ने भी, इसके sister की income, और इसका भी tax, बस इसने करा क्या है, अब ये दो लाख रुपे क्या लगता है, जैनुवनली अपनी sister को दे ही दिया हुआ इसने, सिर्फ tax बचाने के लिए, उसके नाम पे account के अंदर डलवाए, और फिर ATM से, निकाल के लिए आया हूँ, कहानी यही है सारी यहाँ पर, government आई, income tax officer आई, भाई, X पिछली बार तुमने टेक्स भरा था, इस बार तुमने टेक्स नहीं भरा है, और टेक्स तुम्हारा बनता है, 52,500, आप टेक्स को पेमेंट करिए, government ने बोला, किस से बोला सर, government ने, Mr. X से, X ने बोला सर, इस बारना मैंने जो दो लाक रुपे की income है, वो मैंने अपनी बेहन, जो मेरी sister है, वो वीडो है, उस बिचारी के नाम पे कर दिया है, अब जो मेरा मकान है, उस मकान का किराया, मैं नहीं लिया करूँँगा, मेरी sister क किसी को भी transfer कर देगा, बोलेगा, मेरी, कोई बोलेगा, बेहन है, कोई बोलेगा, मेरा brother है, कोई बोलेगा, कुछ और है, अलग-अलग इसके सामने excuse आएगा, government ने बोला, sir आपको tax देना पड़ेगा, government ने कहा, आपको tax देना पड़ेगा, sir Mr. X अड़ गया, और Mr. X ने कहा, कि भीया मैं tax नहीं दूँगा, ऐसा कौन सा कानून है, जहां पे tax देना पड़ता है, अगर मेरी जितनी income है, मेरी income पे tax लोगे, ना कि आप दूसरे की income पे भी मैं tax दिम्यदार हूं, तो government ने कहा, नहीं जी, यह income आपने sister को दिया हमें, सही नहीं लग रहा, यह income हम आप में जोड़ देते हैं, बोला, ऐसा तो नहीं होगा, और कहीं law बना भी नहीं था, कहीं law बना भी नहीं आता, यह case भी आया था, 1983 की बात है, case law जब मैं honors के सार करूँगा, तो मैं उस पर बताऊँगा, तो उसने बोला ऐसा नहीं होगा, तो उस time पर government क्या चाहती है, कि इसके sister, जो इसकी sister है, इसकी sister की income को कहां दे दे, जो इसके sister के पास जा रहा है, किस में जोड़ दिया जाए, तो sir, club का मतलब होता है, जोड़ना, club का मतलब होता ह यह वो वाला club नहीं है, ठीक है न, यहाँ पर club का मतलब क्या है, एड़ करना, यानि government क्या चाहरी है, कि आपकी sister वाली income, जो आप disclose कर रहे हैं, अपनी sister वाली income, उस sister वाली income को हम sister की नहीं मानेंगे, जो आपने ही दी है, उसको हम आप में ही जोड़ के, फिर अगर आप में page और बढ़ाना पड़ा, और government तब लेके आई, वहाँ पर section 60, बोला चलो इस साल तो बच गए, अगले साल हम आपको section भी दिखाएंगे, इस section में लिख दिया गया कि अगर आज के बाद कोई भी वेक्ति, आज के बाद कोई भी वेक्ति, अपनी income किसी नाम पर transfer करेगा, without transfer of assets, मतलब सर, assets आपके पास ही है, सिर्फ FD आपने अपने नाम पर करा रखा, उसका भी आज बोल रहे हैं, ऐसा नहीं चलेगा, आज के बाद कोई भी income आपने transfer किया किसी के पास, without transfer of assets, then वो income उसी की मानी जाएगी, जिसने वो income transfer किया है, तो उसके बाद introduce हुआ section 60, तो इस chapter क background ये है, कि जो income बचाने के लिए हम अपने income को क्या करते थे, distribute कर देते थे, क्योंकि जितना ज्यादा income होगा, सरकार के पास tax उतना, ज्यादा आएगा, उसने क्या करा income, कुछ अपने बेटे के नाम, कुछ वाइफ के नाम, कुछ अपने sister के नाम, कुछ brother के नाम, ऐसे spread करन रहे थे वो, हर किसी में, जिसके घर पे मानलो, 10-15 रुपे होगा, तो अपने पापा में भी, दादा में भी, मतलब, अब सब के account पे पैसे आ गए थे, लगभग लगभग उस टाइम पे, तो यही था, कि आप क्या कर रहे थे हो, पैसे को spread कर रहे थे हो, कि government पूछे इस से तो यहां पे government, लेखिन उनको यह नहीं पताता नहीं, कि सरकार deemed भी मान लेती है, तो section 60 आया, तो इसका chapter का purpose यह है, कि अगर आपने income को किसी और को दिया हुआ है, genuine reason अगर हमें लगता है, तो ठीक है भईया, नहीं तो वो income आप में जोड़ देंगा, आप दे दो, उनको सा जाएगा, तो सबसे पहले section introduce हुआ 60, section 60 क्या कहता है, वही सामने लिखा हुआ है आपके, sir section 60 कहता है, कि transfer of income without transfer of assets, मतलब sir, Mr. X ने, मैं example ले लेता हूँ, वही same, आप जिसको note करना और note, और मैं बता हूँ, तो ऐसा जब question आता है, कि section 60 explain करिए, तो इसके जो theory है, वो तो मैं read करा दूँगा, दो line की theory है, कि income transfer without transfer of assets, then income will be club in the hand of the transferer, not transferee, तो दो तिन line का है, लेकिन आप जो मैं example लिख रहा हूँ, वो example भी आप लिख के आ जाएं, कि suppose, for example, Mr. X has an income, किस के stage का income है Mr. X का, एक salary income है, कितने का 5 lakh, और एक house property की income है, कितने की, 2 lakh, total income इसकी कितने की है, 7 lakh, out of which इसने 2 lakh रुपे transfer कर दिया, किसके, ये 2 lakh रुपे transfer कर दिया इसने, तो सर ये जो transfer कर रहा है ना, इसे बोलेंगा transferor, और जो इसकी sister है, इसकी जो sister है, और ये sister जो income ले रही है, ये है transferi, तो इसने क्या करा, इसके नाम पे transfer कर दिया, तो आप बताईए, किसके अंदर income जो है, ये किसका माना जाएगा, tax के purpose के, X का, तो इसका answer होगा, कि ये जो income club होगा, यानि clubbing जो होगा, in the hand, in the hand of, पताईए, Mr. X, not, इसके sister, not his, यानि मैं यहाँ पे देखो, जादा time, मैं क्योंकि conclude way में, आपको मैं notes के अंदर, मैं चीजे डाल दूँगा, जिसमें पढ़ लोगे, मैं कोसिस करूँगा, एक story बना के देदू, कि X है, X ने अपने income, अपने video sister के नाम पे transfer कर दिया, और आप बताईए, कि इसका क्या provision होगा, क्या applicability होगा, तो उस case में उसमें बताना होगा, तो पहले तो देखिए, section बड़ा सीधा-सीधा section है, और हर section के पीछे कहानी है, logic है, कि कैसे हुआ, कैसे बना, genuine है, ऐसा नहीं के बन के आगया, पढ़ने लग गया, पहले किसी नहीं सा fraud नहीं किया होगा, तो यह section नहीं रहा होगा, जब लोगोंने दिमाग लगाया, तो यह section बन गया, तो बताईए, पहले इस section में कोई दिक्कत, क्या कहा, income transfer without transfer of assets, then income will be club in the hand of transferr, किसके, in the hand of transferr, not transferr, simple सी बात है, इस section की हम बात करें, पहले यहां तक समझ मैं यह बात, यहां तक बताईए, किसी को कोई दिक्कत है, तो यह section में, इस section में किसी को दिक्कत, clear है, चलिए सर, इसके बाद, इसके बाद, आपको लगता है, सरकार एक कानून बनाएगी, उस कानून को तोड़ने के लिए, दूसरे लोग दिमाग नहीं लगाएंगे, लगा सकते हैं, इस बार तो मैं text दे देता हूं, x की सोच देखिए, यानि x परेशान किस बात को लेके था, उस दो लाग की income को, salary था, पांच लाख, और house property, यानि इसके घर से income, सर दो लाख, ज्यादा भी हो सकता है, in fact, मैंने दो ही लिखा, मैं चार भी लिख सकता हूं, इसको, मैं एक ए example लेके चल रहा हूं, पूरा chapter में, तो तक ही समझ में आ जाए, 7 लाख रुपए, इसने फिर से क्या करा, ये income अगर दे देता है, अपनी sister को, और ये government को कहता है, सर, ऐसा कौन से कानून में लिखा है, कि मैं अपनी income किसी और को दे दूँ और उसके उपर भी मैं text दूँ, तो government इसको बोल सकता है, सर, ये section 60 में लिखा है, आप उसको पढ़ लिजिए और आप 7 लाख रुपए पर text दीजिए, इसने जब section 60 लिखा था, तो वहां लिखा था, without transfer of assets, ये बात इसके दिमाग में लग गई, मतलब ये section तभी हमारा कुछ बिगाड सकता है, जब तक मेर मेरे पास assets है, अगर मैं income भी दे दूँ और assets भी दे दूँ तो काम बन जाएगा, फिर तो government का ये section मेरे उपर applicable नहीं होगा, इसने क्या करा, बोला भाया ये section आपने सही बोला मुझे पढ़ने के लिए, अब मेरा दिमाग चल गया है, अब एक काम करते हैं, फटा फट से ल और property का paper जो था, जो इसने बनाया, अपनी sister के नाम पे, wife के नाम पे, या brother के नाम पे, किसी पे के नाम पे कर दिया, लेकिन इसने सोचा एक बार को, कि यार अगर मैं property अपने भाई को दे दूँ, क्या पता कल मिले और ना मिले, sister को दे दूँ, तो risk है, मिले या फिर ना मिल टेक्स प्लैनिंग करी, और टेक्स प्लैनिंग करके इसने बोला, ऐसा करता हूँ, विल के अंदर वसीयत में लिख देता हूँ, ये property एक साल के लिए, जैसे एक साल खतम होगा, एक नया विल बनाऊगा, फिर अगले साल के लिए, मैं किसी को भी property दूँ, क्योंकि मेरे से ब पर लगा दिया, condition, देख रहे हो, इसे डर भी है और इसने अपने डर का समाधान भी किया, अब सर ये जो property है, इस property की जो income है, वो चला गया इसके sister के पास, अब government ने बोला, अब इसका tax भरने का फिर से style क्या रहा होगा, पुराने वाले style पे आ गया, सर salary, 5,000,000,000,000,000,000, जीरो, selfie की sister ने भढ़ा होगा, दो लाक, और tax, again government आई, और government ने बोला भईया, आप तो 52,000 के आसपास tax देते थे, अब ये क्यूं नहीं दे रहे हो, X ने reply किया Sir आपका जो section 60 है न वो कहता है आप income सिर्फ दोगे तब मेरे में जूड़ेगा अब तो मैंने income के साथ-साथ assets भी दे दिया यानि कहता है अगर आपने income transfer किया without transfer of assets तब मेरे में जूड़ सकते हो अब तो ना तो मेरा assets है ना ही मेरा income है तो काईदे से देखा जाए तो मैं अपने income पे अलग tax दूँगा और मेरे sister अलग test देखे दोनों का tax का अलग-अलग कर दिया जब ऐसा हुआ तो government को फिर सोचना पड़ा अब आप देख रहे हूँ साफ-साफ देख रहा है इसकी क्या है चला की अब इससे निपटने के लिए government फिर से एक section लिया आएगा बोला चलो भाई हम आपके लिए एक section लेके आते हैं और section का नाम है section section 61 revocable transfer के आपने assets दिया मानते हैं ओके लेकिन जब उसने deed पढ़ा बोला एक साल बाद इसी को वापस मिल जाएगा तो भाई दिक्कत है बोला जब कभी भी आप जब कभी भी आप कोई भी assets किसी के नाम पर transfer करोगे और वह revocable हो sir revocable का मतलब क्या है वापस आपको मिल जाए किसी ना किसी शर्तों पर तो हम मान लेंगे कि वह assets कभी अपने transfer किया ही नहीं और वह income आप में ही taxable यानि वह income जो है वह taxable कर दिया जाएगा तो इस तरीके से हमारे section 61 लाए गया ताकि कोई condition ना कर पाए अब revocable transfer जब आया तो उसके साथ साथ कुछ exception भी आये वहाँ पर कहा गया कि सर मैंने अपनी wife के नाम पे यह asset transfer कर दिया है permanently अब बताइए आप revocable की बात करते हैं ना मैंने अपनी wife के नाम पे permanently transfer कर दिया है अब तो revocable नहीं है अब wife अलग देगी और मैं अलग दूँ है जब इसने revocable transfer का किया ना रिवो के वल ट्रांसफर का कर दिया फिर इसने दिमाग लगाया होगा दिमाग क्या लगाया कि अब सर जो मैं के नाम पे दे दिया और permanently दे दिया इंकम टेक्स वाले बोलते हैं वाइफ को दिया तो पैसे लिये या नहीं लिये consideration लिया ही नहीं लिया उसने बोला लिया ना 100 रुपे लिया बोला educate consideration चाहिए मतलब परियापत जितनी property की fair market value है उतनी consideration लोगे तब मानेंगे तो अगर इसने अपनी वाइफ को कोई property transfer कर दिया है और उसका income भी उसी के नाम पे जा रहा है जो house property से income है तो ऐसे situation में आगर यहाँ पे पैसा है involved लेन देन में तो suppose करो इसकी वाइफ ने इसको दे दिये sold कर दिया कितने का sold कर दिया पांच करोड़ जैसे पांच करोड़ का बेचा less क्या हो जागा भी पीछे chapter पढ़के आएं मान लो 2 करोड़ का है तो क्या देगा यह 3 करोड़ पे capital gain देदेगा government यहां से नहीं तो यहां से बसूर लेगी tax अगर इससे educate consideration नहीं लिया गया तो सा transfer हम किसका मानेंगे transfer का ना कि transfer ही का तो हमेशा किसमे taxable हो जागा transfer सिर्फ सर यह इसके उपर applicable नहीं हुआ और भाला कि यह वाला section थोड़ा थोड़ा याद करो तो section 27 में deemed ownership में किया हुआ है क्या अगर अपनी wife के नाम पे कोई घर transfer करता है तो उसकी wife का घर माना ही नहीं जात दीम तो वहीं से section यह लिया गया इसलिए इसमें ज्यादा detail नहीं है discussion deemed ownership section 27 में इसके discussion कर ले गई है लेकिन सर अगर इसकी wife divorce हो जाए और फिर permanently transfer करते हैं without education consideration तो ऐसे situation में यह अलग है और उसकी wife अलग है तो दोनों अलग अलग text देंगे किसी का income को जोड़ा नहीं जाएगा club नहीं किया जाएगा सेम son के नाम पर करता है ओके कोई दिक्कत नीए daughter के नाम पर करता है तो ध्यान देना है minor और married इसका ध्यान देना है अगर daughter के नाम पर करता है ओकी ठीक है लेकिन अगर married daughter है और वो ना income किसी और के नाम पे कर दिया और assets आपके पास यह तो section 60 लग जाएगा section 60 क्या कहता है कि अगर आपने income transfer किया without transfer of assets then income will be club in the hand of transferr not transferring अगर आपने assets भी transfer कर दिया और वहाँ पे condition लगा दिया तो उस situation में भी यह उसमें होगा जब condition की बात करी तो x ने और दिमाग लगाया बोला भाई यह condition और government ने भी जब condition लिखना चालू किया ना तो condition में बोला condition दो तरीके के होते है एक certain एक uncertain दो तरीके की condition एक certain और एक uncertain सर, certain का मतलब जो होनत है है मैंने बोला आगले साल दिवाली आएगी तो पक्का है आना आएगे तो ऐसे condition certain इसने certain के उपर बोला अब किसी वेक्ति ने मान लेते हैं x के लाबा मान लेते हैं mr.y है इसने अपने friend के नाम पे transfer कर दिया x को देखा इसने will बनाया और इस पे condition लगाया तो condition लगाने का मतलब है कि जो property इसके friend के नाम पे गया वो क्या होगा वापसी condition लगाया कि जब तक मेरा friend marriage नहीं करता तब तक ये property उसके पास है ये भी condition revocable तो है कि ये property मेरे को वापस मिलेगा लेकिन जब तक वो अगर मानलो इसका friend योगी निकला तो तो भाईया इसका तो गया property तो ये वाला चीज जो इसने point बोला न ये uncertain है तो बोला गया अगर ऐसा transfer देखा गया तो भाईया दोनो separate separate text भरिये समझ रहे हो दोनो separate separate या फिर ऐसा कोई बिल लिख दे till death ये property मैंने इसको दे दिया till death पता चला देने वाला पहले चला गया हो सकता है possibility तो उसमें हमारा क्या है risk जादा है लेकिन death में भी ये हो सकता है अगर उसको fancy की सजा मिली हो तो अगर उसको fancy की सजा मिली हो तो वो date fix है death हमारा uncertain है पका नहीं है लेकिन अगर fancy की सजा मिली हो तो certain हो जाता है उस case में तो वो भी देखना पड़ेगा यानि आप जब revocable transfer किसको बोलोगे revocable transfer वो transfer है जो आपके पास exact वापस आ जाएगा लेकिन जो वापस कब आएगा ये नहीं पता that is not included in the definition of the revocable transfer definition हम पढ़ लेंगा है लेकिन पहले हमें दिमाग में आना चाहिए दूसरा section देखा सर हमने 61 revocable of transfer तो revocable of transfer क्या है कि कोई भी वेक्ती जैसे Mr. X है इसने अपना property transfer कर दिया सर और transfer कर दिया किसी के भी नाम पे मान लेते हैं in the name of Mr. Y with condition जैसे 25.1.2024 यानि एक certain date दे दिया ऐसे condition के साथ है तो इस तरीके का जो transfer है ये साधारन transfer नहीं है ये revocable transfer है तो ऐसे assets का जो income होगा उसके उपर ये tax नहीं भरेगा किसको भरना पड़ेगा transfer को करना पड़ेगा तो revocable transfer of assets यहाँ पर ये section निकल के तो concept क्या चल रहा है clubbing क्लबिंग का मतलब क्या होता है जोड़ना अगर आपने income को आपने कहीं और जगह पहुंचाया है तो वापस आपके income में वो add कर दिया जाएगा तो ये दो section है section 60 और section 61 61 63 भी इसी का पार्ट है लेकिन हमें पढ़ना नहीं है section 62 और section 63 भी इसी का पार्ट होता है लेकिन हमें पढ़ना नहीं है वो trust वगेरा के उपर है तो वो nominal सा हट चुका है बहुत पुराना था वो irrelevant हो चुका है सबसे most important section आता है हमारा पहले दो section में किसी को दिक्कत है तो फिर हम आगले section में चले दो section clear है बस आपको पढ़के reading करके लिखना है Sir deemed SSC हो जाएगा Sir एक बार फिर Network issue मेरे पास Network ठीक है एक बार मैं refresh कर देता हूँ तो दो जगह income tax की चोरी की जा रही थी जिसको रोकने के लिए सरकार ने दो section लेके आया पहला section section 60 60 क्या कहता है आप income किसी को नहीं दे सकते अगर आपका assets आपके पास है income किसी और को देंगे तो वो income आपकी मानी जाएगी Section 61 यह क्या कहता है कि अगर आपने assets भी उसको दे दिया और income भी दे दिया हम यह चेक करेंगे कि assets कहीं आपका revocable तो नहीं है तो revocable का मतलब कहीं वो assets आपको बापसी तो कभी नहीं मिल जाएगा certain date पे अगर ऐसा हुआ तो फिर से ये income आपकी नहीं मानी जाएगी ये income सामने वाले के नहीं मानी जाएगी ये income आपकी ही मानी जाएगी अब एक most important मैं पहले यही section कराऊँगा मान के चलो आपके exam में आ गया यह यह आ गया क्या है सर clubbing of income minor child जिसका भी वही यूटी बगरा या क्या कहते हैं assignment assignment में अगर यह chapter आ रहा हो इस question को तो बिलकोल याद कर लेना क्योंकि इस chapter के अंदर सरिफ जो question बनता है exam में आने लाइक एक यह बनता है और आप कहीं भी देख लो tenure वगरा कहीं भी देखना clubbing of minor child का तो sequence से हर paper में आता है यह तो clubbing of income minor child यह क्या है मान लेते हैं Mr. X और मान लो Mrs. X तो सर काइदे से देखा जाए तो यह दोनों क्या हुए husband wife अब जब यह husband wife है तो इनके बच्चे भी होंगे मान लेते हैं Mr. A एक और बच्चा मान लेते हैं Miss B एक और बच्चा मान लेते हैं Miss C अब आपने देखा होगा कई बार बच्चे के प्लैनिंग की पहले तो प्लैनिंग नहीं होता था लेकिन आज के टाइम पे बच्चों के करियर को लेके प्लैनिंग बहुत जादा किया जाता है उनको पता है कि इतनी महगाई हो गई है जब तक ये अपने टीनेज में आएगा अठारा उननिस में तो इसे कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छे कोर्स के लिए अठारा बीस लाग से अगर कम नहीं लगेगा अच्छे कोर्स के में बात कर रहा हूँ अगर करवाते तो अठारा बीस लाग रुपे खर्च हो जाएंगे तो पेरेंट्स क्या करते हैं पेरेंट्स इनके नाम से कुछ पैसा जमा करना चालू कर देते हैं चाहे उन्होंने क्या करा दिया? FD चाहे उन्होंने क्या ले लिया? Insurance चाहे उन्होंने इनके नाम पे कोई और प्रॉपर्टी ले लिया अब इन बच्चों की उमर तो अभी कितनी है? सर एक साल, दो साल, तीन साल अब FD कराया, एक करोड़ का अब एक करोड का FD कराया तो साल का 6-7 लाग तो ब्याज आएगा, अगर 6% भी ब्याज दे रही है अज के टाइम पे FD पे, तो कितना ब्याज आएगा, मैं मान लेता हूँ 5% दे रही है, ठीक है, तो आपको कितना इंकम मिला, Mr. X की इंकम ये भी वर्किंग है, इसकी इंकम मान लेते हैं, 4 लाख रुपए है, और Mrs. X ये भी वर्किंग है, इसकी इंकम 3,50,000, यानि मैंने आपको हर किसी का इंकम का डिटेल दे दिया, अब हुआ ये, ये इंकम टेक्स देने गया, बोला सर, 4 लाख रुपए है, मेरी इंकम पे तो टेक्स लगेगा, नहीं, अब इसकी वाइफ इंकम टेक्स देने के लिए जाती अगर, तो बोलते हैं, मेरी तो 3,50,000,000 रुपए है, अब निकाल लेजिए, कैल्कुलेट कर लेजिए, 87A आएगा, और मुझे टेक्स से रिलेफ दे देगा, और ये इंकम मेरे पती ने मुझे नहीं दिया, मैंने खुद कमाया, मैं नौकरी कर रही हूँ, तो क्या इसमें जोड़ ले लो बच्चों से जाके, मेरी इंकम है नहीं, जितने इंकम मेरी है, उसका जिम्यदार मैं हूँ, मेरी वाइफ की इंकम से वो बच्चे की जिम्यदार, अब बच्चों से पूछा तो बच्चे के नाम पर ये ऐसे ही कर रहे थे, क्योंकि ये FD इनको अपने नाम पर करान यहां पर भी tax की चूरी की जा रही है एक तरीके से कर सकते हैं सारा property एकदब minor बच्चों के नाम पे ले लिया सारी income आ रही है बच्चों के नाम पे जा रहा और बच्चों के pocket में थोड़ी जाएगा पैसे पैसे तो उनके parents के पास ही आएगा सर इस case के अंदर गुवर्मेंट ने बोला भया इस पे तो पेरेंट्स को टेक्स देना होगा इस पे किसको टेक्स देना होगा पेरेंट्स को टेक्स देना होगा तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि बच्चों को देंगा तो पेरेंट्स को टेक्स देना होगा अब पेरेंट्स से दो अब मान लेते हैं इसकी मम्मी के अकाउंट में पैसे गौर्वर्मेंट ने बोला आप पेरिंट्स मदर हो आप ज़्यादा देख भाल करते हो आप से टेक्स लेंगे वो नराज हो जाएगी ऐसा कैसे उसके फादर में जोड जोड वो ये मेरी इंकम के उपर क्यों कर जोड जोड दोगे पता चला इतना सारा टेक्स चला जाएगा फादर में अगर जोड दिया जाए तो यहाँ पे भी नराज्गी हो सकती है यानी अब डिस्प्यूट क्या आगया कि किसके मान तो गए law तो आ गया कि ये income जोड दिया जाएगा किसमें parents में लेकिन dispute क्या आ गया कि कौन से parents में अगर अकेला ये कमा रहा हो तो तो इसमें जोड दो ये कुछ बोलेगी नहीं ये भी कुछ नहीं बोल सकता लेकिन अब दोनों कमा रहे है तो law को government को ले के आना पड़ा और law के अंदर mention करना पड़ा और government ने देखा है मेरा फाइदा कहा है इनको लड़ने दो इससे क्या मतलब मेरा फाइदा कहा है तो government का फाइदा कम होगा जब उसको tax और government को tax ज़्यादा जब मिलेगा जब income, government ने कहा whose total income higher, मतलब parents के case में, जिसकी total income ज़्यादा होगी, उसमें add कर दिया जाएगा, ये law में कहा, तो बताइए आप, total income किसकी ज़्यादा है, सर, इसके account में जोड दिया जाएगा, 9,00,00,00 और 9,00,00,00 पर 87,00,00 जो ये लेके बैठा था, वो खतम, अब normal इसको tax देना पड़ेगा, इन्होंने बहुत अपोस किया, कि ऐसा थोड़ी होता है, बच्चों के नाम पर, आप बच्चों के नाम पर FD भी ना कराएगा, पूरा पांच लाग मत जोड़िये, हम आपको benefit देंगे, government ने कहा आपका पांच लाग रुपे कमाई है न, तो पांच लाग रुपे पूरा मत एड़ करिये, इसमें से पंदरा सो रुपे का exemption है, बाकी आप चार लाग अठानवे हजार, पांच सो रुपे एड़ कर लेजि कोई भी parents हो, whatever आपका X और Y, Mrs. X, ममी हो या पापा हो, कोई भी हो, अगर income को जोड़ रहा हो, तो हम आपको थोड़ा सा relaxation दे रहें, पंदरा सो रुपे उस income में से क्या कर लीजिएगा, minus करके फिर add करिएगा, ये हमारा section 10 का exemption है, exempted income जब पढ़ोगे न, तो वहाँ पे पाएगा, कब फायदा होता है इसको, मानलो इसके बच्चे का income ही होता, 1000 रुपे, तो बोलता चल भाई, ठीक है, 1000 है, 1500 रुपे exempt है, तो इसकोई taxable, अब ये 1500 महीने का नहीं है, पूरे साल का है, अब ये एक बच्चे का, दो बच्चे का, तीन बच्चे का, ये किसका है, ह फिर पता चल भाई, बच्चे ही बच्चे हो गए, ऐसे situation में बोला गया, जिसकी income है, उसकी income को जब आप club करेंगे, तो उसमें से 1500 रुपे क्या कर लेना, आप subtract कर लेना, new रिजिम के अंदर बोला बहिया, new रिजिम में भी ये allowed है, minus कर सकते हो, 1500 रुपे वाली बात को, new र फासला नहीं है, कम का फासला है, 50,000 का, क्या पता, overtime अगली बार इसने कर लियो, तो इसकी income आ गई कितनी, मान लेते हैं, 450, next year इसकी income कितनी आ गई, FD तो fix रहेगा, अब सवाल आया, कि अगर हम इसमें जोडें, या फिर इसमें जोडें, तो बोला गया, कि एक बार जिसमे जोड़ गया, उसी के अंदर जोड़ गया, फिर ये चाहे घर पे खाली बैठर है, परक नहीं पड़ता, टेक्स तो इसको, लेकिन आप देखो, तो यहाँ पर थोड़ा सा क्या हो गया, भेदवाओ तरीके से, मतलब कि एक justify नहीं लग रहा हमें, यापर, गवर्मेंट ने क एक बार आपका added हो जाता है, continue year and year basis पे उसी के income में added होता रहेगा, लेकिन अगर ऐसा situation genuine है, अपने assessing officer को letter लिखिए, उनको बताईए, कि अब मेरी income higher नहीं रही, ये income clubbing करिए, उसकी mother के अंदर, जो की logical है, assessing officer को लगता है, सही बात बोल रहे हैं, assessing officer जिस साल से इसमें जोड होने लगेगा, इसके wife के अंदर, तो यहाँ पर क्या बनके आया सर ये, अभी कहानी यहाँ पर खतम नहीं हुए, अब parents ने FD कराया, तब तक तो चलता है बही है, कि यार मैंने FD कराया था, text story के लिए कराया था, अब मेरे में जोड दिया गया, कोई दिक्कत नहीं चलेग ठीक है, इनके बच्चों ने DID में participate किया, जब DID में participate किया, और वनोंने price जीत लिया, एक बच्चे ने KBC में participate किया, उसने भी price जीत लिया, ठीक है, अभी हैं बच्चे, क्या ऐसा होता है कि अभी बच्चे हैं और ये participate करके price जीत सकते हैं, जीत सकते हैं आपने देखा होगा KBC में भी participate करके इसने जीत लिया और एक बच्चा अपना खुद work कर रहा है पैसे कहता है कहा गया है कि child से labor work नहीं करा सकते labor work की बात अपना business तो कर सकते है अभी अपना business कर रहा है अपने दुकान पर खुद काम कर रहा है इसने अपने कोई दुकान खोली है सर ये भी कर रहा है अब government ने कहा कि भीया इसने कितना जीता इसने जीता 20 लाक रुपे इसने जीता 30 लाक रुपे और एक बच्चे ने क्या करा अपना खुद work किया और वहां से कमाया 5 लाक रुपे कितने income होगे 20, 30, 50, 55, 55 और 55 के बाद 5 लाक रुपे पहले से चली रहा था कितने होगे 50 लाओ अब 60 लाक चूड़ेगा पेरेंट्श में तो जोड ना पड़ेगा भाई या तो अमदर में जोड़ेगे या फादर केंदर जोड़ेगे अब पेरेंट्श में जब जोड़ दिया जाएगा income अगली बार से कोई भी parents अपने बच्चों को बोलेगा निए डी आईडी में जा या किसी बच्चों को पर्मोट नहीं करेगा कि तू और तू कोई business कर बोलेगा भाई काम तू करेगा भुगतना हमें पढ़ेगा और वह पैसे मुझे पता है तू देगा नहीं मुझे पूरी जिन्दगी बोलेगा मैंने के बीसी में कमाये थे वह बाले पैसे कहां गये मेरे तो government ने यहां पर सोचा यह बात तो सही कह रहा है यह जब government को लगा तो government ने इसके इंदर डाला exception बोला आज के बाद अगर कोई भी बच्चा अपने skill से अपने ability से पैसा कमाएगा तो वो income उनके parents में नहीं add होगा उस income पे tax उस बच्चे को खुद देना होगा उस बच्चे को उनका pen card हो चाए अधार card हो जो भी process हो उनका certificate minor child का बना के उनके बिहाब पे tax देना पड़ेगा तो बताओ जब बच्चों को tax देने की बात करी गई और साथ के साथ एक और clause डाला गया in case of अगर कोई भी children handicap है जो की section 80U के अंदर define है अगर कोई भी child handicap है ऐसे situation में उस बच्चे को खुद टेक्स देना है तो आपको लगेगा यार बच्चे handicap है उससी को tax दिलवा रहे हैं तो बच्चे को उपर कुछ जादा ही burden पढ़ रहा है एक तो बच्च चल फिर नहीं पा रहा है handicap है तो यहां पर आप बताईए इसने बोला कि बच्चा खुद देगा तो यह गौर्मेंट के तरफ से relaxation है यह punishment है relaxation है बच्चे की इंकम 4-4-4 लाग है तीनों में से कोई tax देगा क्या है handicap है नहीं देगा टेक्स तो बच गया हर बच्चे का अपना अलग लिमिट है तो टेक्स बच गया तो गवर्मेंट नहीं यहां पर relaxation दिया है punishment नहीं दिया है handicap है बोला भया तू handicap है तेरे parents तेरे नाम से FD करा रहे हैं हम मानते हैं तो अब parents की income में तेरे income नहीं जोड़ेंगे तेरा individual count करेंगे तो जब हम income को individually count करने लग जाते नहीं तो सरकार को income tax कम मिलता है और यह इसलिए किया गया ताकि परमोट हो parents क्या करें handicap के नाम पर FD कराए ताकि खुदा ना खास्ता parents को कुछ हो जाए तो उसके नाम पर at least FD हो या कोई देते हैं इनके parents death हो जाती है minor child है यह या किसी reason से है ही नहीं इनके parents तो ऐसे situation में sir इसकी income किसमे club हो वैसे तो section बोलता है कि मम्मी या पापा में जोड़ दो अब तो ना तो इसके मम्मी है ना ही इसके पापा है और पापा जब थे FD करा के इसके नाम पर गए पांच करोड की FD करा दी हर साल income आ रहा है अब law तो यह नहीं कह सकता है कि मम्मी में जोड़ो पापा मम्मी पापा तो गए अब income किसके नाम पर है बच्चे के नाम पर तो अगर वह income बच्चे को ही बोल दे तू टेक्स देगा तो section को contradict मार गया यह पहले बोला कि अगर तो भाई तुम्हारे मम्मी पापा नहीं है तो तुम्हारा कोई ना कोई तो guardian होगा जो आपको देख रेक करता होगा तो वह tax देना उसकी responsibility मानी जाएगी उसकी income में जोड़ दिया जाएगा तो यह पूरा section था हमारा 64 subsection 1A exam के अंदर बहुत important है इसको एक बार हम read भी कर ल अगर कोई भी minor child की income earn करता है तो वो income उनके parents में जोड़ दिया जाता है parents के whosoever income जिसकी higher होगी उसके income में club कर दिया जाएगा बट इसके कुछ exception है exception का है कि अगर वो अपने skill से पैसे कमा रहा है बच्चा अगर handicap है तो parents में income club वो से खुद individual देना पड़ेगा हाँ जब कभ अभी भी parents के अंदर income add होगा तो ऐसे situation में पंदरा सो रुपए का पर चाइल deduction माइनस करने के बाद balance amount क्या हो जाएगा एड हो जाएगा चलिए एक बार पढ़ भी लेते हैं अभी डाउट लेंगे पहले हम section को complete कर लें चलिए sir section में पढ़ता जाता हूँ कहता है income clubbing of income of minor child section 1a income of minor child the income of minor child shall be include in the income of parents कहता है parents में जोड़ा जाएगा where the marriage of his parents जहां marriage his parents का है आपका substrate जहां पे exist करता है the income of that parents whose total income excluding the minor child minor income की छोड़के जिसका income क्या होगा greater greater का मतलब जादा होगा उसमें जोड़ दिया जाएगा where the married his parents does not subsist जहां पे कहा गया जहां पे माता पिता के ही साधी हो चुकी है उस case के अंदर substance का मतलब है यानि माता पिता जो है वो married है उस situation के अंदर उसके parents में जिसके income जादा होगी वहाँ जोड़ा जाएगा लेखिन कहता है where the marriage parents does not subsist मतलब parents की शादी नहीं हुई है अभी income of parents who maintain the minor child जिसे मैंने बोला guardian मतलब parents है नहीं आप उसे गलत तरीके से मतलों मतलब के parents है नहीं parents नहीं है तो उसके शादी थोड़ी हुई है जो उसको रख रहा है तो उसकी शादी नहीं हुई किसी से जरूरी थोड़ी है तो ऐसे situation में आपका जो इसको पालन पोशन कर रहा है उसी के income में जोड़ा जाएगा दो बाते बताई हाइवर the following minor child shall not be included in the parents कुछ ऐसे income है जो कि shall not be include parents में कब income from manual work by the minor child बच्चा अपने महनत से कमा रहा है income from activity involving application his minor specialized knowledge experience के इसाब से where the income minor child once include in the total income either the parents will continue to be include the total income of the same income मतलब वही बात कह रहा है इस line में एक बार parents में जुड़ गया लगातार add होता रहेगा parents आपका subsequent year also unless the assessing officer change necessary अगर assessing officer मान नहीं जाता तब तक तो उसी में जुड़ता रहेगा minor child a minor child कहता है minor child include step child मतलब सोतेला बेटा बेटी भी इसमें हो सकता है adopted child जो होगा income of handicap minor child the income of minor child suffering from disability of natural या तो nature से specified section ATU में जो given है बिमारी की list है ATU में ने बिमारी की list है हमने अभी ATC ATD करा जब ATE पर आएंगे ATU पर आएंगे तो देखेंगे उस list की बिमारी में देखा जाए not include the income of either in the parents such case total income of such child shall be compute separately and the SSC is in the hand मतलब बहिया उसको अलग से ही टेक्स देना पड़ेगा अलग से ही income का हिसाब किताब रहेगा note note कहता है when the income of the minor child include in the income of parents and tied to the exemption और कितना exemption पंदरा सो रुपे each child under section 10 32 ये exemption allowed करता है हलाकि new regime कहता है भईया 10 हम नहीं देंगे आपको minus करने लेकिन ये जो parents वाला है child वाला है ये करता है मैं कह रहा हूँ कि exam के अंदर आपका question लगभग लगभगता है कि ये पूछा जाएगा आपका किसी भी format में पूछा जाए guardian text भरेगा बताईए पहले यहां तक doubt कोई यहां तक कोई दिक्कत हमने अभी तक तीन section किया है section 60 क्या कहता है sir अपने income किसी को मत देना अगर without transfer of assets है तो आप में जुड़ जाएगा एकसेट कहता है assets दे दिया ठीक है मान गए लेकिन वो assets वापसी आपको मिलेगा तब भी आप में जुड़ेगा और section 64 ये क्या कहता है कि अगर minor child का income है तो ऐसे situation में क्या होगा कि आपको tax parents को देना पड़ेगा पहले यहां तक बताईए कोई doubt yes each child होगा हर एक child का मिलेगा पंदरा पंदरा सो रुपया बताईए अगले section पर चले बस एक section छोटा सा रह गया chapter खतम doubt मैं सबका last में लूँगा 61 repeat कर दो revocable transfer है क्या आपने अगर कोई assets किसी के नाम पर transfer कर दिया और वो आपको कभी न कभी future में वापसी मिल जाएगा तो ऐसे situation में वो income आपकी हिमानी जाएगी आपने animal का name animal के नाम कर दे तो property बच्चा कह रहा है अगर property animal के नाम कर दे तो क्या होगा अब भाई animal के नाम पर मैंने तो देखा नहीं है guardian हाँ तो guardian ही नहीं रहे ना फिर तो हाँ तो फिर बच्चा अपने आपी देगा फिर तो कोई ना कोई तो देखेगा उसको पताईए doubt देखे exception केस ना आपके मन में बड़े सारे सवाल आते हैं के सर ये section देखो कई बार क्या होता है जब हम section को पढ़ रहे होते हैं तो अगर section हमें समझ में आ जाता है तो हम वो भी चीज़े सोचने लग जाते हैं जो की इस section के अंदर covered नहीं होता तो सर हर चीजों के exception है ऐसा ही एक बार सवाल आया के माने लीजिए parents minor हो और child major हो तो क्या होगा parents minor हो और child major हो ऐसा possible है नहीं है simple सी बात है यह चला जाएगा exception case में हर कोई अपना अपना text देगा कैसे possible हो सकता है simple सी बात है सर एक मान लेते हैं 60 year old एक person है इसने marriage किया 18 year old से अब जिस लड़की ने marriage किया इसके दो ही condition रहे होंगे number one या मजबूरी number two पैसा अब इसने marriage कर लिया अब भई इस लड़की ने क्या करा पहले से planning कर रखा था इस लड़की ने लड़के को बुलाया और इसको रातो रात इसकी उमर 18 साल से कम है मान लो और ये लड़का भी मान लो 17 साल अब जो इस विचारे 60 साल के उमर के जो दो बच्चे थे उसकी उमर 20-20 साल थी अब ये क्या होगे इस दोनों के बच्चे नहीं बन गए legally आप naturally पर मत जाओ मैं legally की बात कर रहा हूँ 17 साल का लड़का था इसने इस से शादी कर लिया फिर बात में जाके है ठीक है ना तो legally तो ऐससे situation में सर हर जगा exception है पढ़ने का simple सा तरीका होता है कई बार चीज़े समझ में आती है उसमें हम बहुत सारे question ढूटते है ये अच्छी बात है लेकिन कई सारो सवाल जो है वो silently रह जाता है जिसका जवाब जैसे बच्चे ने बोला property animal के नाम कर दिया तो क्या होगा भाई animal के नाम पर property तो मैंने देखा नहीं है entertainment है अच्छा animal के नाम पर होता है अब पता नहीं भाई या मैंने movie और तो देखा नहीं है ठीक है अगले section पर चलें यहां तक समझ में आ रहा है सबको अगले section पर चलें यहां तक तो बात समझ में आती है और बड़ी आसान से लगती है कि हमने जो भी property था इधर उदर किया जिसके वज़े से section आया अब बात आ गई business के अंदर business के अंदर अगर आपको tax की चोरी करनी हो तो अपने expenses को बढ़ा दीजिए एक ही funda बचता है अगर आपका मैं balance sheet अगर p handle की मैं बात करता हूँ आपके सामने एक p handle रखता हूँ सपूस करो आपके सामने एक profit and loss है सर इधर हम लिखते है sales बहुत general profit and loss sales मान लेते हैं 50 लाग ठीक है अब सर यहाँ पर आएगा निकल के net profit मान लेते हैं हमारा purchase 10 लाग और अधर expense 20 लाग तो सर कितना निकल के आया 20 लाग का net profit इसको 20 लाग के उपर tax देना पड़ेगा अगर company है तो सीधा 30% देना पड़ेगा partnership firm है तब भी 30% देना पड़ेगा यानि 20 लाग पे 6 लाग रुपए का tax देना होगा मैंने तो एक amount ले लिया माल लेते हैं यह जो business है अगर company है तो company के case में business का मालिक कौन होता है business का मालिक होता है shareholder और आप यह मत समझ ना कि आपके पास एक share है तो आप मालिक हो कम से कम आपके पास एक इतना majority share हो जिससे आप company के decision को बदल सको उसके लिए कहा गया law के अंदर जब आप company law पढ़ोगे न यह चीज़े काम आईगी company law के अंदर जब आप voting right पढ़ोगे आपका annual general meeting जिसमें से एक सवाल पूछा ही जाएगा आपके exam में AGM के नाम से है तो वहाँ पे सवाल पूछा जाता है तो company law के अंदर कुछ बच्चों ने तो paper दे दिया होगा second में तो उनको पता भी होगा सवाल तो आता है annual general meeting important chapter एक तो सर वहाँ पे बोला गया कि अगर आपके पास 10% voting right है तो आप company के अंदर कुछ भी चीज़े बदल सकते हैं लेकिन यहाँ पे law में बोला गया कि आपके पास अगर 20% किसी भी organization के अंदर हिस्सा है तो हम यह मानेंगे आप उस organization के किसी भी बात को मनवा सकते हो influence कर सकते हो मान लेते हैं Mr. X की कहानी है यह और Mr. X के पास 20 क्या इसके पास मान लो 51% है तो miss 20 minimum बोला गया है अगर जिसके पास भी 20% होता है उसको एक नाम दे दिया law ने substantial interest एक नाम दे दिया substantial interest यानि any person hold 20% और more वस person को हम सधारन person नहीं बोलेंगे उसका बोलेंगे इस organization में एक substantial interest है substantial मतलब majority एक उसका हिस्सा है और उसके हिसाफ से वह influence कर सकता है अब सर यह Mr. X की कहानी है इसका मैं मान लेता हूं 50% है अब इसकी शादी हो चुकी है अब इसने क्या करा कि सोचा यार इंकम ज्यादा है सबसे पहले तो इसने आपको पता होना चाहिए कि अपनी salary भी यह दिखाएगा क्योंकि business अलग और उनर इसने बोला इसको कम किया जाए salary salary दिखाया इसने 5 लाग तब भी income बनके आया अभी भी इसको टेक्स देना है और मैं Mrs. X की qualification बताऊं तो qualification फिफ्ट पांच भी फेल इसके wife की qualification है पांच भी फेल अगर इसकी qualification पांच भी फेल है तो इसकी नौकरी कितने रुपे की मिलेगी आप अंदाज लगा सकते हो बहुत अच्छा एक job मिल जाएगा या फिर job मिलना मुश्किल नामुम्किन टाइप का है इसने क्या करा बुला यार income को बचाये जाए एक काम करते हैं मैं अपनी wife की salary डाल देता हूं और Mrs. X की मैंने यहाँ salary डाल दिया और salary डाल दिया मैंने यहाँ पे 10 लाख रुपे बोला यार अब भी 5 लाख रुपे है इसकी wife घर पे रोटिया बना रही है लेकिन salary यहाँ डाल रहा है अब बोला यार अपनी wife को मैं sales manager की commission भी दे देता हूं कमीशन पांच लाख ही दे देते हैं इंकम क्या कर देते हैं बात खत्म अब इसको टेक्स देना पड़ेगा इस profit and loss के इसाफ से देखो नहीं देना पड़ेगा और जो कहानी बता है आपको साफ पता चल रहा है कितना गलत हो रहा है सरकार के साथ हो रहा है तो government के साथ जब कानूनन तरीके से निपड़ता है government फिर से section 64 का ही एक पार्ट है जैसे वह वन ए था इसी तरीके से section 64 का government ने कहा भी है यहाँ पे तो गड़बड़ी है जब इसका tax निकालने आए बोले यह आपने 10 लाग रुपे किसको salary दिया बोला सर मेरी वाइफ है उसको salary दिया commission total 15 लाग बुलाओ क्या करती है हूँ तो बोला कुछ नहीं business कर रही है हमारा support करती है बहुत अच्छा काम कर रही है business के अंदर और जब income tax officer आये तो एक बार phone करके बुलाओ लिया भी जल्दी से आ जा यहाँ बैठना है बस और कुछ ने करना उसने देखा इसका qualification और बात करने के तरीके से तो यानि इसकी salary इसके qualification से match अगर माल लेते हैं she is chartered accountant तो एक पल को मान सकते थे बट 5 भी fail कोई skill नहीं है तो ऐसे situation में government ने क्या कहा कि भाई ये किसकी wife एक्स ने बोला मेरा अब एक्स अपना डिटेल बताओ क्या आपके पास 20% share है company का उसने बोला जी हां है बोला इसका मतलब आपके पास 20% से अगर जादा है तो हम मान लेंगे आपका इस company के अंदर क्या है substantial interest और ये substantial interest होनी की विज़े से जो income आपकी wife की है 15 लाख रुपे इस income पे आपकी wife tax नहीं देखिये बोला क्यों सर ले लिजे tax 15 लाख जो taxable है बोला कि इस income पे आपके salary में जोड़के tax है यानि अब आपकी salary कितनी बोल रहे थे आप पांच लाख पांच लाख बोलके बचना चाहते हो 87 लेके आपकी salary कितनी मानी जाएगी और अब हम 20 लाख पे आपसे tax भरे वसू लेंगे जो कि automatically 30% के cover हो जाएगा वो ठीक है न तो law कहता है यहाँ पे कि अगर किसी भी husband और wife अगर किसी का substantial interest है और उसके किसी relative को remuneration, salary बोल रो, commission बोल रो या any kind of payment दिया जा रहा है जो कि उस relative के वैसे तो husband wife की बात है यहाँ पे relative मतलिखना अगर अपनी wife को दे रहा है spouse, basically what है spouse तो अगर wife को दे रहा है या ऐसा भी तो हो सकता है wife ने अपने husband को यहाँ पे लगा दिया हो तो ऐसे situation में वो salary income वो सारा commission वो perquisits किसमे club कर दिया जाएगा, उसके husband के अंदर और उसको tax देना पड़ेगा, sir अगर मैं माल लो, मैं बोलू कि इसके husband की भी qualification second fail है तो इसका husband भी second fail है तो husband के पास share है वो ले सकता है, wife के पास तो share पहला condition अब जब ये condition आया, तो थोड़ा सा ये पेचीदा बना condition, और थोड़ा सा पेचीदा क्या बना, इसके अंदर, इसने कहा अब भाई government को थोड़ा घुमाया जाए ये इसका पी एंडल और इसका मैं share capital बोलता हूँ, तर share capital जो है, इसका है मान लेते हैं 5 लाग का, जिसमें से दो लाख रुपे होल्ड कर लिए, किसने होल्ड कर लिए, Mr. X ने, और एक लाख रुपे होल्ड कर लिए, Mrs. X ने, अब ये जो है, वो है 5th fail, अब इसको 2nd fail बना देते हैं, 2nd fail, दोनों की qualification इतनी अच्छी खासी है नहीं, यहाँ पे sales मान लेते हैं 20 लाख, और यहाँ पे purchase मान लेते हैं 5 लाख का, अब एक लाख का मतलब कितने परसेंट होल्ड होगे इसके पास, और 2 लाख का मतलब कितने परसेंट, यानि अब दोनों का ही substantial interest है, husband का भी, और wife का, दोनों का substantial interest है, यहाँ पे Mr. X की salary इसने रख लिया 10 लाख, और Mrs. X की salary रख लिया इसने 5 लाख और income कर दिया, अब समस्या यह आई कि अब किसकी income किस में जोड़े, दोनों director है, दोनों का ही substantial interest है, और यह काम किया इसलिए गया planning के साथ, कि tax को बचाया जा सके, क्योंकि एक का 5 लाख का 0 कर दिया, एक 10 पे कितना दे देगा, 5 लाख रुपए तक थोड़ा बहुत देगा, कम देगा, वैसे 20 पे ज़्यादा बनेगा, सर अगर X भी qualify ना हो तब, बता दिया अभी, अभी देखते जाते हैं, तो यहाँ पे एक cushion mark raise हो जाता है, सर अब किसकी income, किस में जोड़े, या दोनों अलग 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 तब हम allowed करेंगे, जब genuine case हो, लेकिन आपको लग रहा है साफ साफ के क्या यह genuine case है, नहीं है, यहाँ पर पर्पस क्या है, टेक्स की चोड़ी करना, टेक्स को बचाना, गौवर्मेंट ने यहाँ पर उसी section को आगे ले जाते हुए बाते बोली, कि सर, अगर किसी एक का substantial interest है, और उसने अपनी wife को अगर वहाँ पर join करवाया है, salary दिया जा रहा है, उसके qualification से match नहीं है, तब तो उसके husband में जोट देंगे, लेकिन उसकी wife का qualification है, उसकी according तो दोनों अलग अलग देंगे, यहाँ पे जिसकी income जादा होगी, जिसकी income जादा होगी, सर, income कौन सी, total income, total other income, other than salary, यानि salary को छोड़ कर, जिसकी income जादा होगी, उसके income में add कर दिया जाएगा, सपोस करो, Mr. X का, HP का income हमारा 2 लाक है, और Mrs. X का, भी HP का income एक लाक है, अब total income जादा किसकी है? X की, हमें salary को consider नहीं करना, मतलब salary को छोड़ कर, जो जादा income है, उसके अंदर club कर दिया जाएगा, और उसके हिसाब से यहाँ पे taxable कर दिया जाएगा, उसके income पे, यानि जिसका substantial interest हुआ, भाई, SST भी थोड़ी चूप रहेगा, SST ने बोला, देखो, अब मैं बताता हूँ, substantial interest की definition, sir, मेरी sales, 50 लाख, expense, 10 लाख, मैंने बोला, salary और इसको कर देते हैं हम सब्सक्राइब, 30 लाख, salary पांच लाख, और salary 10 लाख, यह X की और यह Mrs. X की, जो share है company का, वो है 10 लाख रुपे का, 10 लाख में से 50 अजार लिए Mr. X ने, कितने percent हुआ? 10 लाख का 50, अपने फादर को दिलवाया 2 लाख, अपनी मदर को दिलवाया 1 लाख, तो total इसके पास हो गए, इसकी wife ने अपने पास रखा 1 लाख, और wife ने अपने फादर को दिलवा दिया, 2 लाख, अपने ब्रदर को दिलवा दिया, 3 लाख, total कितने हो गए यहाँ पे? 4, 50, और यहाँ पे कितने हो गए? 5, 3, 2, 5 और 6, तो 50, जार कर देते हैं, 250 कर देते हैं, ठीक है? टोटल यहाँ पे हो गए है, अब मुझे बताइए क्या X, Mrs. X या Mr. X किसी के पास 20% है? Mr. X और Mrs. किस, इसके पास तो सर, और इसके पास, कुछ इन्हों ने इस तरीके से चला के दिखाई, अब इसका substantial interest तो है नहीं, और salary भी यह ले रहे हैं, tax की भी चोरी कर रहे हैं, गवर्मेंट फिर से इसके अंदर आगे और line लिखती है, substantial interest mean कि या तो वो SSC hold करता हो 20% या उसका कोई भी relative, अगर उसका relative भी कोई hold कर रहा हो, तो माने लेंगे वो सारे share आपके पास ही है, और उसको add करके हम substantial interest calculate करेंगे, और जैसा ही आपका substantial interest होगा, जिसकी income ज़ादा हो होगी उसके अंदर क्या कर देंगे, इसको add कर देंगे, उसकी income में क्या करेंगे, पुल अच्छा सा relative में जोड़ोगे, यानि यह वाला हमारा logic fail कर दिया, अगली बार क्या करा इसने, एक लाख X ने रखा, और Y ने, एक लाख रखा, बाकी बाहर outsider है हमें नहीं पता, एक लाख X ने रखा और एक लाख Y ने, या फिर 1.5 मान लेते हैं, 1.5, अब X की holding कितने percent है, 10 percent, और Mrs. Y है, sorry, Mrs. X की holding कितनी है, अलग-अलग, अब तो सबसांसर इंट्रस ने का है नहीं, और नहीं इसके relative के पास भी है, तो क्या होगा अब, तो भोला लॉने, कि भाईया, मिया बीबी, यानि husband, wife, आप भी तो आपस में relative ही हो, आप दोनों के club कर दिया जाएगा, जूड दिया जाएगा, यानि husband के लिए wife relative, wife के लिए, यानि आप दोनों का substantial interest नप बन रहे हैं, और इसके हिसाब से हम आपका income का treatment करेंगे, यानि इस वाले example में अगर देखा जाएना है, तो इसका कितना share है, सर पैंतालिस तो है, और इसकी wife का भी इसमें जूड जाएगा, एक लाग, तो इसका share हो गया, पांच लाग पचास जार, that is 55% अगर share निकालने की बात हुए, तो total overall हम concept को देखें, तो कहता क्या है, कि अगर किसी भी business, किसी organization में, अगर उसने अपने spouse को salary, remuneration कुछ भी दे रहा है, तो अगर आपका substantial interest है, तो आपकी income में उसको club किया जाएगा, दोनों का substantial interest है, तो दोनों में से जिसका भी ज़्यादा income होगा, salary वाली income को छोड़ करके, उसके अंदर club कर दिया जाएगा, substantial interest में सरिफ आपके पास share होना जरूरी नहीं है, husband और wife का दोनों का तो जोड़ा ही जाएगा, साथ के साथ अगर आपके relative के हैं, उसको भी जोड़ा जाएगा, सर यहाँ पर relative की भी definition जाननी बहुत जरूरी है, relative में कौन आता है, तो सर blood relation की बात करा गया, wife के side से, जो wife के blood relation में, यानि इसके brother होगे, इसके sister होगे, और जो यहाँ पर आपका X है, इसके relative, relative में तो देखा जाए, तो Mr. X की जो mother है, इसके भी relative लगी, ultimately देखा जाए, और इसकी mother इसकी भी relative लगी, तो ऐसा नहीं है, blood relation count होगा, यहाँ पर relative में, जब हम other source करेंगे, तब relative का definition देखेंगे, कि किस को जब gift दिया जाता है, relative से, non relative से, तब देखेंगे, कि वहाँ पर क्या concept है, तो overall यह बाते चली, इस section के अंदर, एक बार इस section को हम पढ़ लेते हैं क्या कहता है, चलिए सर, 6412, कहता है, payment of salary, commission, etc, spouse, यानि husband, wife किसी के लिए payment किया जाए, क्या कहता है, if an individual has a substantial interest, ज्यान दीजिए, यह word बहुत important है, substantial interest का मतलब holding equity share, company carrying at least 20%, और voting power, known company में, concerned and tired at least, और अगर partnership है, अगर individual है, तो वहाँ पे भी 20% हुआ, तो अलग, himself या herself, more of his, her relative taken together, मतलब bracket में जो बाते कही गई है, तो जो बाते मैं समझा रहा था, 20% होना चाहिए, और उसके अंदर उसके relative को भी include करके रखा गया है, in a concern, then any payment, by way of salary, commission, fee, any other form of remuneration, किसी और form में दिया जाएगा, by the concern, the spouse of that individual will be clubbed with the income of individual, for example, एक example है, Mr. X substantial interest, A, B company के अंदर, the company pay 10,000 rupees to Mrs. X as a commission, order secured by her for company, मतलब उसने order secured किया है, this amount will be include in the income of Mr. X, however, the provision not apply, कहता है, this provision will not apply, where the spouse receive salary commission, etc., आपका virtue of the his or her technical professional qualification के हिसाब से होगा, तो include नहीं होगा, नहीं होगा, बच्चे कह रहे हैं, सर, theory का note देखो, 10 year के अंदर मैंने सारा दे रखा है, मैं वहीं से पढ़ रहा हूँ, ठीक है, पहली बात, और दूसरी बात, आपको ये PDF format में मिल जाता है, ये सारा class note, तो आप वहाँ से, वैसे तो मैं कहूँगा के, 10 year के अंदर है, तो आप 10 year ले लीजिए, जिससे के ठीक रहेगा, उसके अंदर भी मैंने, जो theory है, आप book में देखेंगे, तो थोड़ा lengthy है, लेकिन उसके अंदर मैंने इतना लिखा है, कि exam के लिए sufficient हो, लेकिन हाँ, याद रखिएगा, क्योंकि मेरे पास काफे सारे बच्चे पढ़ते हैं, तो हर को ASR लिखके आएगा, तो examiner को लगेगा, यार, ये कहीं न कहीं, एक जैसा, तो आप बीच में थोड़ा सा अंसर को module अपने इसाब से करें, जैसे इसमें example कुछ और दे रखा है, आप X के जगा पे ABCD लिख सकते हैं, amount change कर सकते हैं, तो ये module मतलब करते रहना है, आपको alter अपने examination answer में, वेर बोध husband and wife, जहां दोनो substantial interest होगा concern, बोध आर received remuneration, salary commission, etc. फर्म, such concern, then the remuneration received will be included in the income spouse whose total income, excluding remuneration, income is more, तो जो बाते मैंने बताई है, simple सी बात, के भाईया, वही सारी बाते आपको यहां पे थियोरी में लिखी हुई मिलेगी, तो आपको अगर मेरी कहानी याद है, तो थियोरी आप easily पढ़ोगे, तो समझ में भी आ जाएगा, और लिख भी पाऊगे, इसके बाद, यहां तक, हमारे जो exam के point of view से, यह chapter खतम होता है, इसके अंदर कुछ एक section है, के son's wife, son's wife का मतलब है, के ससुर ने अपने बेटे की, मतलब के पादर ने अपने बेटे की wife के नाम पे कोई income दे दिया, या कई बार क्या होता है, husband ने अपनी wife को पैसे दे दिया, ले भाई पैसे ले, उसकी wife ने उस पैसे से business कर लिया, अब जब उस पैसे से उसने business किया, तो वहां से पैसे भी कमाएं, और उसकी wife ने एक जो business किया, वो ऐसे नहीं किया कि उतने पैसे से किया, अगर उसी पैसे से business किये जा रहे हैं, उसकी wife के द्वारा तो सारा income उसके husband में club होगा उसका income भी कुछ उसकी wife ने और भी मिला दिया तो एक छोटा सा section है इसके अंदर पहले यहां तक देख लीजिए सबसे important वही था minor child वाला किसी को कोई दिक्कत है तो अब पूछ सकते हैं यानि total income निकालेंगे तो उसके बीच में यह point डाल देगा आपने देखा होगा पहले भी question में आगया other source से income है तो या फिर कुछ child का income आएगा तो बीच में आ सकता है बाकि यह पूरा theoretical ऐसा कोई practical question ही ने चलिए sir section 60 clubbing of income clubbing of income का मतलब होता है जो income आपने कहीं और बांट दिया है उस income को आपकी income में दुबारा जोड दिया जाएगा that is clubbing of income section 60 क्या कहता है कि अगर आपने कोई भी income किसी और के नाम पे transfer कर दिया है और आपका assets आपके पास यह जैसे आपने अपना property आपके नाम पे है और उससे होने वाला rental income किसी और के नाम पे किया है तो वो rental income उस व्यक्ती की न माने जाएगी आपकी ही माने जाएगी क्योंकि section 60 यहाँ पे applicable होता है section 60 क्या कहता है आपका section 60 कहता है कि transfer of income without transfer of assets तो वो income transferr की होगी ना कि transferring की होगी सर दूसरा section दूसरा section आता है हमारा section 61 section 61 की बात करें तो section 61 क्या कहता है दूसरा section 61 कि अगर आपने section 60 से बच जाते हो और आप कहते हो कि हमने income भी किसी और को दिया है और assets भी किसी और को दे चुके हैं तो ऐसे situation में ये बात बिल्कुल ठीक है कि उस income पे उसी को tax देना चाहिए जिसके नाम पे assets गया और जिसके नाम पे income गया बट अगर वो assets जो दिया है वो conditional हुआ यानि revocable हुआ अब आपसी आपको मिल जाएगा ऐसे situation में उस पे आपको ही tax देना पड़ेगा जिसने वो income और asset transfer किया लेकिन condition भी कौन से होने चाहिए certain, uncertain नहीं होना चाहिए uncertain का मतलब क्या हुआ आपने friend को एक property gift कर दिया बोला जब तक तेरी शादी नहीं होगी यह property तेरी है तो sir यह उसी को tax देना होगा यह uncertain है certain का मतलब fix बोल दिया 2024 के दिवाली तक तेरे पास यह property रहेगी तो certain है उस case में आपको इस पे tax देना पड़ेगा अगला section हमने देखा बहुत important minor child का मैंने कहा यह section आपके exam में आएगा minor child के income में क्या है कि आपके बच्चे की कोई भी income होती है sir बच्चे की income कैसे होगी आपने ही उसके नाम पे कोई FD करा दिया होगा कोई shares ले लिया होगा कोई LIC करा दिया होगा तो वो income parents में जोड़ा जाता है income tax के according और parents के इसमें जिसकी income सबसे higher होगी और एक बार जिसमें income club होगया हर साल उसी में club होता रहेगा और sir assessing officer को अगर आपने convince कर लिया तो फिर income clubbing बदल भी सकता है income add होने से पहले 1500 रुपे का आपको deduction मिलेगा साथ के साथ clubbing of income minor child में exception की इसे क्या sir exception की इसे अगर बच्चा अपने skills से पैसा कमाता है बच्चा अपने hard work से पैसे कमा रहा है बच्चा अगर कोई disable है ऐसे situation में उसके उपर tax वो खुद बच्चा देगा उसके उपर parents नहीं जोड़े जाएंगे सर इसके अंदर एक बात और ध्यान रखना है कि अगर parents नहीं है child के ऐसे situation में जो उसका देख रेक करता है उसी को उसपर tax देना होगा चलिए सर अगला था हमारा इसके theory देख लिया हमने अगला है हमारा चलिए अगला है अगर हम payment करते है salary, commission या कोई remuneration अपने spouse को और देखा गया कि ये सारी चीजे payment हो रही है अगर आपका substantial interest है और wife का qualification उसके according नहीं है जितनी उसको salary दे रहे हो तो वो income उसके husband में add कर दिया जाएगा लेकिन अगर wife की qualification है तो उसकी wife को अलग tax देना है और husband को अलग tax देना है दूसरा point अगर आपका husband और wife दोनों का ही इसके अंदर substantial interest है तो उस case में दोनों की जिसकी भी total income जादा होगी salary remuneration को छोड़ कर उसमें add on कर दिया जाएगा वो salary और commission वाली income तीसरा point इसमें remind रखना है अगर in case of in case of के यहाँ पे substantial interest क्या है तीसरा point है substantial interest क्या है आपको 20% holding करते हूँ company में partnership में 20% आप करिए holding या आपके relative करें सभी को जूड करके substantial interest count किया जाता है और substantial interest में husband wife आपस में relative होते हैं तो उनके भी shares को क्या कर लिया जाता है count कर लिया जाता है तो यहां तक है यह हमारा total सर क्या provision है यहां पर जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ देखिए हमने last class में section 60 कर लिया था section 60 में क्या था income transfer नहीं करना आपको अगर income transfer करते हो where assets आपके पास है तो वह income आपकी ही मानी जाएगी transfer करने का कोई फाइदा है नहीं revocable में assets transfer करोगे तो condition मत लगाना इसके बाद आगे देखा जाए यहां पर commission spouse का substantial interest कर लिया था अब बात करते हैं हम income from asset transfer to spouse अब देखिए ध्यान दीजे मान लेते हैं Mr. राम और यह Mrs. राम राम ने क्या करा यहां पर इसको पचास अजार रुपे दीए ध्यान दीजेगा राम ने इसको पचास अजार रुपे दीए और Mrs. राम के पास पहले से कुछ saving यानि पहले से कुछ पैसे रख रखे थे बाकी के पचास अजार रुपे मिसस राम के पास भी थे मिलाए तोटल Mr. राम के पास हो गए एक लाक रुपे जब Mr. राम के पतोटल एक लाक हो गया तो Mr. राम ने सोचा कि एक काम करता हूं कि मैं business start कर लेती हूं इसने अपना बुटीक का काम स्टार्ट किया जोकि 1,00,00 पे सफिसेंट सा इसटार्ट कर लिया अब जैसे इसने बुटीक का काम स्टार्ट किया 1st YEAR का इसका profit 1st YEAR का profit इसका आता है मान लेते हैं 20,000 रुपे का तो सर 20,000 रुपे का जो profit है ये profit हलाकि सारा effort लगा के मिसिस राम ने कमाया है लेकिन इसके अंदर assets का contribution भी रहा है किसका assets का contribution था सर अगर मैं assets के contribution की बात करता हूँ अगर मैं assets की contribution की बात करता हूँ तो 20,000 रुपे के assets में 50% assets contribute किया है उसके husband ने तो यहाँ पे जो 20,000 की income है उसको दो हिस्से में बाट दिया जाएगा सर एक income माना जाएगा उसके husband का जो की होगा 10,000 और एक income उसकी मानी जाएगी 10,000 और ये 10,000 income इसके अंदर जाके club कर दिया जाएगा तो यहाँ पे क्या है कि अगर किसी husband ने transfer किया हो तो उसी के उपर provision है देखते हैं क्या कहता है बड़े simple सा है एक्जाम के point of view से बोलूँगा बहुत rare पूछा जाता है ये क्या कहता है income of assets transfer to spouse if an assets अगर assets other than house property house property के अलावा is transfer by husband to his wife अपने wife को करता है by way of her husband without educate consideration any income कोई भी income from such asset deemed to be income of the transferer तो वो income किसकी मान ली जाएगी कोई भी income arise होती है तो transferer की वो बिस सी बात है this rule और ये rule however does not apply the following case ये rule नहीं लगता where the transfer is full consideration अगर उससे पूरे पैसे लिये थे जो भी asset transfer के अमान लिते हैं jewelry दिया ये कुछ भी दिया तब नहीं लगेगा where the transfer connection with the agreement leave apart divorce का case हो तब नहीं लगेगा where the asset transfer before marriage marriage से पहले अगर दे दिया हो तब भी नहीं लगेगा क्योंकि है risk है where the date actual where the date of accrual income transfer not spouse transferer मतलब जहाँ पे date of accrual income जब हुआ transfer is not the spouse मतलब कहने का मतलब उसकी wife नहीं है बाद में उसको income मिला तो उस दिन दे दिये गया when property तो सारी कहानी वही है कि अगर हम किसी को asset transfer कर देते हैं और बिना educate consideration की तो वो income आपकी ही मानली जाएगी एक ये point रहे गया ता sir ये इतना important नहीं है लेकिन फिर भी हमने read कर लिया 10 year के अंदर आपके questions given है और आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं और book के अंदर भी था तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं अब अगले point पे चलते हैं sir clubbing of income में theory है हान जी बिलकुल theory है और कुछ भी नहीं है इसमें अभी किसी का भी doubt नहीं लूँगा accrual का मतलब होता है due सर accrual का मतलब होता है due last में सभी को मैं point दूँगा कि भी आप doubt पूछे जिस तरीके से हर class में रहता हूँ मैं यहां पढ़ लेते हैं एक छोटा सा point छोटा सा provision income from asset transfer to daughter-in-law अपने son's wife को दिया if an individual कोई भी transfer assets without educated consideration his daughter-in-law son's wife को any income arise from such assets will be include the total income of transfer ultimately यह जो chapter है यहां पे जो provision है बनाने का एक ही purpose था कि सर कभी भी कभी भी ऐसा हो कि कोई income कमा रहा है और income किसी और के नाम कर दे तो हम वापस उठाके उसी के income में जोड देंगे अगर देखा जाए टेक्स चोरी के लिए किया गया है तो और इस case के अंदर कई genuine भी जोड़ा जाएगा ऐसा नहीं है कि वो बोल दे कि हमारा purpose ही नहीं है तो उसको भी जोड़ा जाएगा तो देखा जाए तो पहले वाला point और यह वाला point सेम था सबसे major point यह आया था एक कैता है transfer of assets to other other persons associated with wife एक बार देख लेते हैं क्या provision था हुआ यह Mr. X और Mrs. X Mr. Y और Mrs. Y यानी यह चार परसन है अब कहा गया कि भाईया आप wife को property दे देते हो inadequate consideration में तब यह income जो भी है वो आपकी मानी जाएगी law यह कहता है कहने के पीछे purpose भी है भाईया प्रोपटी तो घर में रह गई आपका यहां पर रिस्क नहीं है कहां जाएगा बाहर लेकिन एक जगह पर बोला गया अगर आपने अपने मंगेतर को property दे दिया तो भी या उसी को देना है क्योंकि आपका रिस्क है वहां पर वो लेके चली गई या चला गया तो आपका तो गया वह property यानि अब यहां पर लोगों ने क्या करा चला की करा Mr. X और Mrs. X दोनों मान लेते हैं Mr. X और Mr. Y दोनों friend है यह यह दोनों friend है इसने क्या करा इसकी wife को gift दिया एक property इसकी wife को दे दिया अब तो सर यह आपस में जो Mr. X है और Mrs. Y है यह तो आपस में relative भी नहीं है कुछ भी नहीं है इसने इसको property gift दे दिया तो law के नजरिये में क्या माना गया सर रिस्क है यहां पर तो यह property की income इसके उपर taxable हो जाना चाहिए फिर Mr. Y ने भी बोला मैं भी gift दूँगा इसने इसको दिया क्या gift दिया इसका अलग property होगा इसका अलग property होगा जो भी दिया अब देखो हालाकि income जो है वो separately जब भी generate होता था इसने इसको दे दिया अलाकि इसने इसको दे दिया अब इस तरीके से देखा जाए इस property की income पे tax यह देगी normal rule और इस property जो इसको मिला है वो यह देगा तो यह दोनों बच गए एक छोटी से planning के इसको बोला जाता है cross planning तो law ने जब ऐसा देखा के भाईया तू उसकी wife को क्यू gift दे रहा और वो तेरी wife को क्यू gift दे रहा है तो ऐसे situation में एक ऐसा triangle बन गया कि situation में सिर्फ text story है और आपने शादी कर लिया कार्ट चपबा लिया साधी हो गया लेकिन income tax को शादी नहीं मानते जब तक आपको कोट के अंदर certificate नहीं कर लेते तब तक आपका legally नहीं माने जाता तो बहुत लोग क्या करते हैं property से कैसे बचा जाए अपनी wife को divorce दे देते हैं और आधी property उसके नाम रहे हैं only paper के terms में husband wife अलग-अलग है और reality में दोनों साथ रह रह रहे हैं इस planning यह भी एक tax planning का हिस्सा है सर इस planning के हिसाब से वह अपना income काफी सारा बचा सकते हैं क्यूंकि अगर divorce है तो without educate consideration उसको property दिया जाएगा तो वह उसी की property मानी जाएगी और उसी पर देगे तो यह जैसे provision आता जाता है इस पर अभी तक कोई law नहीं बना लेकिन आने वाले time में बन जाएगा कि साथ में रहने नहीं दिया जाएगा अगर divorce है तो साथ में रहने नहीं दिया जाएगा कुछ ऐसा law बन सकता है यहां बोला गया transfer of assets to other person associated person to the benefited spouse कहता है if an individual transfer assets without educate consideration to some other person किसी को दे दिया associate percent या उससे जुड़ा हुआ था for the immediate आपका deferred benefit his or her spouse उसके wife को या उसके husband को benefit मिल रहा था any income arise from such assets that person associated will be include total income transferer extent of the benefit spouse मतलब उस spouse को नहीं मिलेगा यह मिलेगा किसके अंदर transferer में जोड़ दिया जाएगा मतलब यह भी जो चाला की चली कुछ दिनों तक चली यह यह जैसे ही पता चला government को cancel कर दिया और यह section लेके आ गये बच्चे कह रहे no video चलिए देख लीजे refresh कर दिया चलिए सर इसके बाद income from business not important मैं reading कर देता हूं normally income from business में क्या है सर business से जो income होगा where the asset transfer to the spouse मैंने बता दिया daughter-in-law invest into the business income arise transfer from business shall include in the income of transferer जो मैंने इक अभी बताया था assets दिया boutique का example लिया था same वैसा ही है यह भी minor child का हम सर already done कर चुके है remuneration पहले ही हो चुका है तो यह इस तरीके से clubbing of income खतम हो जाता है इसमें section 65 है जो कि अगर कोई transfer करा जाए limited liability partnership firm में कोई asset transfer करता है तो उसके उपर exam में नहीं पूछा जाता पहले हमने exam oriented पूरा complete कर लिया है यह chapter सर और यह था हमारा पूरा clubbing of income